Hello and welcome to Magnetic Study, creating the ways of cracking competitive exams. तो फिजिक्स का नेक्स्ट लेक्चर है, जैसे कि आप लोग देख रहे हो, इसमें हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं work, power और energy. अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि energy को रेड पेन से क्यों लिखा गया है, क्योंकि जो आपका सिलेबस है, चाहे वो जो एक्चुअल में प्लस थ्री का सिलेबस है, यानी कि पंचायत अकाउंट्स असिस्टेंट का सिलेबस है, उस सिलेबस में खाली हमारे पास energy है। लेकिन जो क्लास फोर्थ का सिलेबस में, क्लास फोर्थ का सिलेबस जो है उसमें आपको work और power बेस्ड भी कुछ क्वेश्चंस आ सकते हैं। कुछ क्वेश्चंस क्या कभी आ सकते हैं क्वेश्चंस इस पर भी और इस पर भी, इसलिए मैंने work power को एक पेन से लिखा है और energy को दूसरे पेन से। और energy वाले जो है ये ग्रेजुएट लेवल वाले हैं और work power जो वाले हैं और energy, ये तीनों किसके लिए, क्लास फोर्थ के लिए। क्लियर, इसलिए मैंने इसको अलग तरीके से लिखा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं work को आपको यहाँ पर work के बारे में कुछ चीज़ें बताने जाऊंगा, उसके बाद power पर भी आएंगे और उसके बाद energy पर भी आएंगे। फिलहाल हम स्टार्ट करेंगे कहाँ से, work से। अब आप लोग ये सोच रहे हो कि work तो सबको पता होता है भाई, work सबको पता होता है, work क्या है, लेकिन फिजिक्स में work की जो मीनिंग है वो थोड़ी सी डिफरेंट है एज कंपेयर टू जो आपके पास कंसेप्ट होता है। तो कॉमन लैंग्वेज के हिसाब से work क्या होता है वो भी हम देखेंगे, यानी कि आप ये कह सकते हो कि इसकी दो डेफिनेशंस है, एक on the basis of common language और दूसरा जो है वो on the basis of physics. अभी तक आप लोगों ने ये सुना होगा कि जो फिज-, जो work किसको हम कहेंगे, हम work वो चीज़ है या कोई एक्टिविटी आप कर रहे हो, एनी एक्टिविटी, कोई भी एक्टिविटी जिसमें क्या हो, मस्क्यूलर या मेंटल, मस्क्यूलर या मेंटल एफर्ट यूज हो, तो उसको हम क्या कहते हैं, work. तो ये भी आप याद रखिए कि activity in which muscular और मेंटल एफर्ट is exerted, उसको हम work कहते हैं, लेकिन ये कॉमन लैंग्वेज है और फिजिक्स में इसका कोई रोल नहीं है, कॉमन लैंग्वेज का कोई रोल नहीं है। एक एग्जांपल मैं यहाँ पे दे रहा हूँ, जैसे कि आप लोग प्रिपेयर कर रहे हो तो आपका मेंटल एफर्ट यूज हो रहा है, क्या आप प्रिपेयर कर रहे हो, competitive exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपका मेंटल एफर्ट यूज हो रहा है। घर में आप कोई काम कर रहे हो तो आपका मस्कुलर एफर्ट यूज हो रहा है, लेकिन फिजिक्स की लैंग्वेज में ये work नहीं है, ध्यान रहे ये work नहीं है। तो फिजिक्स की लैंग्वेज में work किसको कहते हैं वो मैं आपको आज बताने जा रहा हूं। तो फिजिक्स की लैंग्वेज में work तभी होती है, ये मैंने एक ऑब्जेक्ट लिया, इस चीज को समझ लेना ताकि ये क्लियर हो जाए। मैंने एक ऑब्जेक्ट लिया, अब इस ऑब्जेक्ट पर मैंने फोर्स एग्जर्ट किया इस डायरेक्शन में, क्या एग्जर्ट किया? फोर्स। और अगर इस फोर्स की वजह से इसमें कुछ डिस्प्लेसमेंट आया, क्या मतलब है उसका कि ये ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन चेंज किया, यानी कि ये यहां पे पहुंचा कुछ समय के बाद। अब इसका डिस्प्लेसमेंट कितना है वो तो हमने ऑलरेडी पढ़ा है, distance from initial to final, straight line distance, displacement हमने पढ़ा। तो ये यहां पे पहुंचा, ये इसकी इनिशियल पोजीशन, ये फाइनल पोजीशन है। मैंने फोर्स एग्जर्ट किया और इसमें डिस्प्लेसमेंट आया इस फोर्स की वजह से, तो हम कहेंगे कि work हुई है। किस पर work हुई है? इस ऑब्जेक्ट पर work हुई है। अब आप लोगों को ये क्लियर हुआ है कि work फिजिक्स में किसको कहते हैं, और work रिप्रेजेंट होती है डब्ल्यू से। अब यहां पर मैं आपको लिखने जा रहा हूं work की डेफिनेशन, और जो फिजिक्स में यूज होती है। दो चीजें यहां पर याद रखिए आप, डेफिनेशन में दो चीजें यूज होती हैं। तो डेफिनेशन पहले समझते हैं। Work is only done when the force acting on an object produces displacement in it in the direction of force और in the direction of component of force. अब यहां पर आप लोग समझ रहे हो कि ये कंपोनेंट क्या चीज है। तो इतना तो समझ आया, मैंने पहले एग्जांपल दिया आपको। ये हमारे पास ऑब्जेक्ट है, मैंने इस पर फोर्स एग्जर्ट किया और इसमें डिस्प्लेसमेंट आया। डिस्प्लेसमेंट किस डायरेक्शन में है? जिस डायरेक्शन में फोर्स उसी डायरेक्शन में आगे बढ़ा, तो डिस्प्लेसमेंट उसी डायरेक्शन में है, तो इसका मतलब है work हुई है। अब इतना ही याद नहीं रखना है, और in the direction of component of the force. अब ये कंपोनेंट ऑफ द फोर्स क्या होता है? मैंने आपको इससे पहले भी कहा है कि फोर्स जो है वेक्टर क्वांटिटी है, फोर्स जो है ये वेक्टर क्वांटिटी है, और वेक्टर क्वांटिटी के पास होती है, होता है डायरेक्शन। क्या होता है? डायरेक्शन। तो डायरेक्शन की वजह से अब इसमें यह बात भी जरूरी है कि हमने फोर्स किस डायरेक्शन में एग्जर्ट किया है। अगर मैंने फोर्स इस डायरेक्शन में एग्जर्ट किया तो उस टाइम में एक work हो सकती है। अगर मैंने फोर्स इस डायरेक्शन में एग्जर्ट किया होता इसी ऑब्जेक्ट पर, तो यहां पर ये ऑब्जेक्ट है, ये वाला ऑब्जेक्ट मैंने नीचे लिया ये, अब मैंने इस पर फोर्स एग्जर्ट किया, ये फोर्स की डायरेक्शन है, तो एक फोर्स लगा तो इस पर एक work हो सकती है। मैंने इस डायरेक्शन में फोर्स लगा लिया एफ डैश की डायरेक्शन में, तो अब work डिफरेंट हो सकती है। अब यहां पर हमें क्या देखना है, यहां पर तो सारा फोर्स उसी डायरेक्शन में, डिस्प्लेसमेंट इसी डायरेक्शन, सारा फोर्स इसी डायरेक्शन में, लेकिन यहां पर फोर्स डिफरेंट डायरेक्शन में। अब आपको क्या देखना है कि वो हिस्सा फोर्स का जो इस डायरेक्शन में लगा, उस हिस्से को कहते हैं कंपोनेंट। क्या कहते हैं? आपको निकालना नहीं है, मैं आपको यहां पर बताऊंगा कि क्या याद रखना है, वही चीजें आपको याद रखनी, निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको ये निकालना नहीं आएगा, ये तो अलेवंथ के स्टूडेंट को भी नहीं आता है, आप लोगों को थोड़ी आएगा। तो बस इतना याद रखोगे कि कंपोनेंट मीन्स हिस्सा, एक हिस्सा जो किस डायरेक्शन में होगा, in the direction of component of force, उस कंपोनेंट ऑफ फोर्स की डायरेक्शन में जो डिस्प्लेसमेंट हुआ उन दोनों का प्रोडक्ट लेंगे हम और उसी को हम work कहेंगे। तो जनरल में डेफिनेशन यही है और ये डेफिनेशन आपको याद रखनी है। क्लियर? और then mathematically we can write work. Mathematically हम work को कैसे लिख सकते हैं? Work is equal to F dot S. अब दोनों तो वेक्टर है इसलिए मैंने वेक्टर नोटेशन यूज की। मैग्नीट्यूड की बात करेंगे तो मैग्नीट्यूड में एफ एस कॉस थीटा, ये चीज आप याद रखोगे, बस इतना काफी है आपके लिए। अब ये थीटा क्या है, कॉस थीटा क्या है? कॉस थीटा तो आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो थीटा यहां पर आप याद रखिए ये कौन सा एंगल है, angle between displacement and force. मैंने भी कहा ये इसी डायरेक्शन में फोर्स है, इसी डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है, तो थीटा जीरो। अब इस डायरेक्शन में तो थीटा तो कुछ है, अगर मैंने फोर्स इस डायरेक्ट अगर मैंने फोर्स इस डायरेक्शन में अप्लाई किया होता तो 90 डिग्री होता ना फोर एंगल। अगर इस डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई किया तो 180 होता ना डिस्प्लेसमेंट, या फोर्स यहाँ तो 180 होता। तो कॉमन एग्जांपल्स हैं ये, बस ये चीज आप याद रखोगे कि ये जो थीटा है, theta is the angle between displacement and force, ये इन दोनों के बीच का एंगल है। क्लियर हुआ है? अब कुछ एग्जांपल्स मैं दूंगा आपको जिससे आप लोगों को पूरा क्लियर हो जाए। फिर भी दो चीजें यहां पर याद रखनी है। फर्स्ट क्या चीज आपको याद रखनी है किसमें, work में। फर्स्ट थिंग जो है, a there must be displacement, there must be displacement, displacement होना चाहिए। दूसरा, दूसरा चीज, सेकंड थिंग, इसमें आपको क्या याद रखना है, component of force, component of force in displacement direction, in displacement direction, यानी कि जो भी मैंने कहा कि डायरेक्शन ऑफ फोर कंपोनेंट, कोई हिस्सा फोर्स का होना चाहिए किस डायरेक्शन में, डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन में। तो ये दो चीजें यूज होती हैं work में। तो फोर्स, अब यहां पर ये जो कंपोनेंट ऑफ फोर्स है ये है एफ कॉस थीटा, ये दोनों जो है ये कहलाते हैं कंपोनेंट ऑफ फोर्स, और एस जो यहां पर है ये डिस्प्लेसमेंट है। क्लियर? तो ये दो चीजें आपको इसमें याद रखनी है। अब मैं कुछ एग्जांपल्स आपको दे रहा हूं जिससे आप लोगों को ये क्लियर हो। फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल मैं यहां पर ले रहा हूं, पुशिंग, चलो इसको मैं थोड़ा सा आपको देखो मैंने यहाँ पर लिखा पुशिंग ए वॉल, दीवार है यहाँ पर और उसको धक्का देना, क्या ये work कहलाएगा? कौन सा कंपोनेंट नहीं, कौन सा हिस्सा, कौन सी दो चीजों में कोई एक चीज तो एब्सेंट है, कौन सी? हमने फोर्स एग्जर्ट किया तो फोर्स तो है, कंपोनेंट ऑफ फोर्स तो होगा ना। अब दूसरा चीज ये कि फर्स्ट चीज there must be displacement, displacement तो नहीं होगा ना। आप दीवार को धक्का दोगे तो वो दीवार तो चलेगा नहीं ना, उसमें डिस्प्लेसमेंट तो नहीं होगा। तो इसका मतलब है आप लोग यहां पर work नहीं कर रहे हो, ये work नहीं है। क्लियर हुआ है? ये चीज आप ध्यान में रखिए। अब आपके पास एक डब्बा है, हमारे पास एक डब्बा है, इस पर मैंने फोर्स एग्जर्ट किया और इसका डिस्प्लेसमेंट हुआ, ये यहां से यहां तक पहुंचा, तो इसका मतलब है दोनों चीजें, there must be displacement, displacement भी है, ये कुछ समय के बाद यहां पहुंचा। Component of force in displacement इस डायरेक्शन, मैंने फोर्स इस डायरेक्शन में अप्लाई किया तो आगे भी बढ़ेगा ये ना, इसी फोर्स से, इसी फोर्स से डिस्प्लेसमेंट आएगा, तो इसका मतलब है दोनों चीजें, जब दोनों चीजें तो भी तो work पॉसिबल है। और उसके बाद आपको फोर्स भी गिवन होगा, डिस्प्लेसमेंट गिवन होगा, दोनों का प्रोडक्ट लेना है, एंगल देखना है, तो आपको work आएगा। क्लियर? अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स work के बारे में, कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ पर लिखे work के बारे में, ये सब चीज पॉइंट्स आपको याद रखने हैं और ज़्यादा बस इसमें कुछ नहीं करना है। फर्स्ट पॉइंट क्या मैंने लिखा यहाँ पर, work is a scalar quantity. यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, सारा का सारा work इतना ही है, जो भी इसमें work में आएगा बस इतना ही काफी है, बहुत ज्यादा मैंने आपको बता दिया work के बारे में, स्क्रीनशॉट यहां से ले सकते हो आप। दूसरा चीज, work is a scalar quantity, मैंने कहा work जो है स्केलर क्वांटिटी है। SI unit of work is newton metre, ये ध्यान में रहे, इसका जो एसआई यूनिट है वो न्यूटन मीटर है और उसी को कहते हैं जूल। तो मैं लिखूंगा न्यूटन मीटर जो है वही जूल है। कभी कभी इस पर क्वेश्चन आता है which is which of the following is SI unit of work, तो उसमें ऑप्शन ए जो होता है वो होता है न्यूटन मीटर, दूसरा ऑप्शन जो होता है वो होता है जूल, और थर्ड ऑप्शन जो होता है वो होता है both A and B, both and B, और डी होता है नन। अब आप क्या कहते हो, आप लोगों ने सुना होता है जूल है, तो आप लोग जहां से बड़ी तेजी से करते हो भाई जूल तो कंफर्म है, लेकिन जूल के साथ साथ न्यूटन मीटर भी है, तो इसलिए बोथ ए एंड बी दोनों आएंगे इसमें। क्लियर? क्योंकि न्यूटन मीटर ही जूल कहलाता है। तो याद रखिए इसमें जो यूनिट होगा वो होगा न्यूटन मीटर, यानी कि जिसका नाम ही है जूल। क्लियर हुआ है? तो ये ध्यान में रहिए। Work can be positive, negative और जीरो। ये पॉजिटिव भी हो सकती है, ये जीरो भी हो सकती है, ये नेगेटिव भी हो सकती है। अब ये पॉजिटिव जीरो नेगेटिव का क्या मतलब है ये समझते हैं। अगर थीटा लेस देन 90 है, मैंने भी कहा थीटा क्या चीज़ है, ये है एंगल बिटवीन फोर्स एंड, मान लो अगर ये इस तरह से है डिस्प्लेसमेंट, इस तरह से मैंने फोर्स अप्लाई किया, ये है डिस्प्लेसमेंट, ये है फोर्स, एंगल लेस देन 90 है तो ये पॉजिटिव work कहलाता है। और अगर थीटा 90 है, यानी कि इस डायरेक्शन में फोर्स है, इस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है, तो एंगल 90 है, तो यहाँ पर जीरो work कहलाता है। If theta is greater than ग्रेटर देन 90, ये डिस्प्लेसमेंट है, ये फोर्स है, ये थीटा ग्रेटर देन 190 है, तो इसका मतलब है यहाँ पर नेगेटिव work कहलाएगा। इसको नेगेटिव work कहते हैं, इसको जीरो work कहते हैं, इसको पॉजिटिव work कहते हैं। अब आपको इसको क्या याद रखना है, इसको इसमें से आपको बस इतना याद रखना है, ये सब चीज़ें। अगर थीटा लेस देन 90 है पॉजिटिव, अगर थीटा 90 है तो जीरो, अगर थीटा ग्रेटर देन 90 है जीरो। अब जीरो work के लिए मैं एक एग्जांपल आपको दे रहा हूँ। एक आदमी जो है वो बुकेट, चलो यहाँ पर मैं लिखता हूँ वो एग्जाम्पल, उसमें आप लोग को आंसर देना पड़ेगा। क्वेश्चन लिखा मैंने, मैन होल्डिंग बुकेट, यहाँ पर क्वेश्चन है, man holding bucket is walking on road, work done by man is positive, zero, negative और मैक्सिमम। ध्यान रहे कि एक आदमी जो है वो दरिया से पानी लेकर आया बुकेट में और अब वो चल रहा है रोड पे, घर आ रहा है या यहाँ से कहीं जा रहा है, तो work done by the man. अब आप लोग को work डन कितनी है, क्या वो पॉजिटिव work है, क्या वो जीरो work है, क्या वो नेगेटिव work है, क्या वो मैक्सिमम work है, दोनों में से, इन चार में से आपको ऑप्शन सही चुनना पड़ेगा। तब जाके मैं आपको ये, तब जाके मैं ये समझूँगा कि आप लोगों को ये कंडीशन समझ आई हुई है। क्लियर? तो work के लिए आप इतना ही याद रखोगे, ये काफ़ी ज़्यादा है work के लिए। अब हम आगे बढ़ते हैं, तो आगे हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं, जैसे मैंने भी कहा कि हम अब नेक्स्ट पोर्शन पर आते हैं, जिस पोर्शन का नाम है दिस, क्या भी कहा था मैंने, power. हाँ power कहा था मैंने, तो अब power लेते हैं। power क्या चीज़ है, मैंने यहाँ पर power की डेफिनेशन आपको लिखा है, the rate at which device और agent can do work is called power. अब देखिए, power is work by time. ये जो power होता है ना, power क्या चीज़ है, तो power एक्चुअली हमें ये इंडिकेट कराता है कि कोई डिवाइस जो है ये कितना तेजी से कोई अमाउंट ऑफ work कर सकता है। मीन्स किसी डिवाइस के पास कितनी क्षमता है कि वो किस रफ्तार से कोई काम कर सके, उसको, उस क्षमता को कहते हैं power. That is, power indicators how fast a device और agent can do a work. More power means more work and vice versa. That is, या हम ये भी कह सकते हैं, faster a given amount of work is done by device, greater is its power and vice versa. Clear? तो power के बारे में यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। power जो है स्केल, एक्चुअल में एक चीज याद रखोगे, यहाँ पर ये जो power है ये है मैकेनिकल power, ये इलेक्ट्रिकल power नहीं है। अभी हमने इलेक्ट्रिसिटी नहीं पढ़ा है, तो वहां पर हम इसकी बहुत सारे क्वेश्चंस भी इस पर कर सकते हैं, इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस भी आ सकते हैं power पर, लेकिन यहाँ पर ये मैकेनिकल power है। मैकेनिकल power में आपको इतना ही याद रखना है, SI unit of power is joule by second. याद रखिए ये जूल बाय सेकंड है और इसी जूल बाय सेकंड को नाम दिया गया है वाट।
अब आपको इलेक्ट्रिकल power में भी तो वाट ही होता है, हाँ उसका भी यूनिट वाट होता है, क्योंकि हम एसआई यूनिट की बात करते हैं। तो एसआई यूनिट में कोई भी टाइप ऑफ power हो, चाहे वो मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो या कोई और हो, तो वो power का हमेशा वाट ही यूनिट रहेगा। कुछ अदर यूनिट्स भी जो आपको याद रखने हैं, जैसे कि किलो वाट है, वन किलो वाट जो होता है ये थाउजेंड वाट होता है। इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं ten to the power three watt. Clear? Thousand का मतलब है ten to the power three. अब इसी तरह मेगा वाट है, मेगा वाट का मतलब है ten to the power six watt या ten to the power three kilo watt. Clear? तो यहां से इसको कन्वर्जन किया जा सकता है। एक किलो वाट थाउजेंड वाट होते हैं। क्लियर? तो यहां पर अगर आप ten to the power six में थाउजेंड बाहर निकालोगे तो ten to the power three बच जाएगा, ten to the power three और ये रहेगा किलो वाट। एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट power यूनिट है power का, जो है हॉर्स power. आप मान लो ये क्लास फोर्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि वन हॉर्स power जो है वो कितने वाट होता है, तो ये भी आप याद रखें 746 वाट। कितना होता है वो? 746 वाट। अब यहां पर आइए, लेफ्ट साइड में मैंने एक डब्बा बना दिया ब्लू कलर का, अगर आप देखना चाहते हो तो देखो, क्योंकि ये क्लास फोर्थ का नहीं है, फिर भी आप इसको याद रख सकते हो, उतना ज्यादा भी नहीं है, उतना बड़ा भी पॉइंट नहीं है। power जो है वो है work बाय टाइम, जो यहां पर लिखा गया है power is work by time. यहां पर भी मैंने power is work by time लिखा है। अब work जो खुद है, work is force into displacement, force into displacement divided by time. अब डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम है वेलोसिटी, तो फोर्स इंटू वेलोसिटी भी बन जाएगा, और ये डॉट प्रोडक्ट है, इसलिए यहां पर आप लिख सकते हो एफ वी कॉस थीटा। तो जहां पर भी स्केलर क्वांटिटी आपको मिलेगी तो आपको कॉस थीटा ऐड करना है। तो यहां पर आपको कॉस थीटा ऐड करने की जरूरत नहीं है, बस इतना ही याद रखो फोर्स इंटू वेलोसिटी जो होता है वो भी power ही होता है। ये फोर्स इंटू वेलोसिटी जो है ये भी power ही होता है। कभी कभी आता है ना power क्या होता है, तो आप लिखोगे work बाय टाइम। दूसरा ऑप्शन होता है फोर्स इंटू वेलोसिटी, तो आप कहते हो हमने कभी सुना ही नहीं है फोर्स इंटू वेलोसिटी है। ऑप्शन सी होता है बोथ ए एंड बी। फिर आप लोग क्या करते हो, जैसे अभी मैंने कहा कि आप लिखते हो work बाय टाइम, तो होता है फोर्स इंटू वेलोसिटी, ये भी होता है, इसलिए बोथ ए एंड बी आप इसमें याद रखेंगे। तो ये ऑल अबाउट है किसके लिए, फोर power के लिए। याद रखिए ये मैकेनिकल power है, कौन सा चीज है, मैकेनिकल power. और अब आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ेंगे हम किस पर आएंगे, हम energy पर आएंगे। अब ये कुछ चीज़ें जो है यहाँ पर लिखी गई हैं वो energy के बारे में है। क्या चीज़ होती है energy, तो याद रखें energy जो है ये है स्टोर्ड work. अब आपको ये भाई स्टोर्ड work क्या होता है भाई, stored work in a body. अगर आपके पास energy है तभी तो आप work कर सकते हो।
अगर आपके पास energy नहीं है तो आप work नहीं कर सकते। तो यही चीज़ है स्टोर्ड work। जब आप कुछ खाते हो तभी तो आपके पास energy आती है और फिर आप कोई काम कर सकते हो। तो इसका मतलब है जब आप लोगों ने कुछ खाया तो आपके पास energy आई और वही energy जो है उसको हमने नाम दिया है स्टोर्ड work. अब आप काम कर सकते हो क्योंकि आपके पास work स्टोर है, मीन्स energy है आपके पास। क्लियर? ध्यान रहे। या इस तरह से भी आप याद रख सकते हो, एबिलिटी और capacity of a body to do work. तो एक्चुअल में यही डेफिनेशन सही जमती है इस पर, स्टोर्ड work. अब दूसरा चीज है एबिलिटी और capacity of a body to do work is defined as energy. तो बहुत सारे बुक्स जो हैं, बहुत सारे यूट्यूबर्स जो हैं वो यही देते हैं, एबिलिटी और capacity of a body to do work is defined as energy. अब आपको यह गलत है कि ये भी सही है भाई, स्टोर होगी work तभी तो आप कुछ काम कर सकते हो। तो ये भी तो यही बात होना कि कुछ करने की एबिलिटी होना को क्या चीज, टू do work, work करने की एबिलिटी होना या कैपेसिटी होना, उस चीज को energy कहते हैं। एक ही चीज डिफाइन करते हैं दोनों चीजें, दोनों डेफिनेशंस एक ही चीज को डिफाइन करते हैं। Next point, energy is a scalar quantity. क्यों स्केलर है? क्योंकि ये स्टोर्ड work है। SI unit of energy is joule. क्यों जूल है? क्योंकि ये work ही है। Energy is conserved quantity. क्या मतलब है इसका? Only transfer of energy is possible, यानी कि आप ट्रांसफर ऑफ energy कर सकते हो। क्या मतलब ट्रांसफर? एक टाइप से, एक टाइप से फॉर एग्जांपल साउंड या इस तरह से इलेक्ट्रिकल energy को आप, इलेक्ट्रिकल energy को आप साउंड में कन्वर्ट कर सकते हैं, साउंड energy में कन्वर्ट कर सकते हैं, या साउंड को आप इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट कर सकते हैं। क्लियर? लेकिन आप क्रिएट energy को क्रिएट नहीं कर सकते, ना डिस्ट्रॉय कर सकते, बल्कि कन्वर्जन पॉसिबल है। यही होता है कंजर्व्ड क्वांटिटी। क्लियर हुआ ये? अब as per most important point जो है इस चीज का वो क्या है, वो ये नेक्स्ट पॉइंट है, as per Einstein's mass energy relation. भाई आप कहोगे क्या ये यहां पर वायलेट हो रहा है इससे? किसी ने सुना होगा कि ये वायलेट हो रहा है, नहीं वायलेट नहीं हो रहा है। मैंने भी को कहा कि आप क्रिएट नहीं कर सकते energy, लेकिन आप ट्रांसफर कर सकते हैं। यही चीज ये बता रहा है। As per Einstein's mass energy relation E equals M C square, काफी मशहूर रिलेशन है, सबको याद होगी, E equals M C square. अब ये क्या बता रही है हमें, mass of a body is not constant, ये कांस्टेंट नहीं है, बट बल्कि क्या है, डिपेंड्स ऑन, ये किस पर डिपेंड करती है, energy पर डिपेंड करती है। That is mass and energy are interconvertible, यानी कि आप energy को मास में कन्वर्ट कर सकते हैं।
मास को आप energy में कन्वर्ट कर सकते हैं या energy को आप मास में कन्वर्ट कर सकते हैं, या यूं कह सकते हैं हम, फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल मैं दूंगा ताकि आप लोगों को एक क्लियर हो। हमने, मैंने यहां पर लिखा है वाटर, क्या लिखा है? वाटर, और लिखा है मैंने यहां पर आइस। अब आपको क्या सर ये तो एक ही चीज है, वाटर और आइस, क्या ये एक ही चीज है? दोनों तो वाटर ही है ना, बस एक सॉलिड है दूसरा लिक्विड है। तो यही चीज आप ध्यान रखिए, यहां पर सॉलिड लिक्विड की बात नहीं है, यहां पर है मास और ये है energy. आप वाटर को आइस में कन्वर्ट कर सकते हैं, आइस को आप वाटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसी तरह ये भी पॉसिबल है मास को energy में कन्वर्ट करना या energy को मास में कन्वर्ट करना। लेकिन इसके लिए चाहिए क्या? इसके लिए चाहिए स्पीड, इसके लिए चाहिए वेलोसिटी। किस चीज को वेलोसिटी? मास को वेलोसिटी चाहिए। किसको? मास को। कोई पार्टिकल है, कोई ऑब्जेक्ट है आपके पास, अगर इस ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी आप इस वेलोसिटी से कंपेरेबल वेलोसिटी में लाना चाहोगे, यानी कि इतने इतनी तेज रफ्तार करोगे, इतना तेज रफ्तार इसको करोगे कि ये इस स्पीड से चलेगा three into ten to the power eight metre per second, तो ये ऑब्जेक्ट जो है इसका मास जो है वो इंक्रीज हो जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, मास इंक्रीज। ये मास आया कहां से भाई? इसके पास वेलोसिटी थी, वेलोसिटी का मतलब है इसके पास energy थी, energy को कन्वर्ट किया किसमें? मास में, इसलिए इस, ये ऑब्जेक्ट जो है हैवी हो जाएगा। ये एज पर दिस इक्वेशन है, क्लियर हुआ है? तो लेकिन इसके लिए इतनी वेलोसिटी चाहिए, पॉसिबल वेलोसिटी नहीं है कंपेरेबल, इसके कंपेयर में भी हम वेलोसिटी इतनी नहीं आ, किसी ऑब्जेक्ट को दे सकते हैं, बट स्मॉल पार्टिकल्स के लिए ये पॉसिबल है और उनको हम मैटर में कन्वर्ट करते हैं। क्लियर? या energy को मैटर में स्मॉल पार्टिकल्स के लिए कन्वर्जन पॉसिबल है। ये भी आप लोग जो केमिस्ट्री में पढ़ते हो ना, जो एलिमेंट एटॉमिक स्ट्रक्चर, उसमें थोड़ा सा इसका कंसेप्ट आएगा, वहां पर आपको सर उसको कंप्लीट करेगा। Clear? Mass of the body is not constant. अब वेरियस फॉर्म्स ऑफ energy, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इसको डिस्कस करना काफी नेसेसरी है। वो क्या चीज़ है? वेरियस फॉर्म्स ऑफ energy, और इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में ले जाएंगे क्योंकि इसमें भी 10-20 मिनट का लेक्चर बन जाएगा, इसलिए इसको नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे काफ़ी। बस दूसरा लेक्चर इसका बन जाएगा energy का, उसके बाद हम इस पर ऑब्जेक्टिव्स, बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स आपको प्रोवाइड करवाएंगे ताकि ये आप लोगों को इसमें work power energy में कोई भी प्रॉब्लम ऐसी ना रहे, कोई भी ऑब्जेक्टिव ऐसा ना रहे जो आप लोगों को आता ना हो। क्लियर? सारे के सारे ऑब्जेक्टिव जो भी पॉसिबल ऑब्जेक्टिव्स है, एक्सपेक्टेड ऑब्जेक्टिव्स जो है वो भी हम इसको अगले यानी कि जो नेक्स्ट लेक्चर उसके बाद जो नेक्स्ट लेक्चर आने वाला है उसमें कंप्लीट करेंगे। तो फिलहाल के लिए आज के लिए इतना ही। Have a nice day.